ओल्ड चीकी में टाइप करने की तकनीक विक्सित कर ली, आज उनके प्रयासों से संथाली भासा में लिखे ले लाखों लोगों तक पहुंच रहे हैं। बात रहे संथाली भासा आएदी कतें चीरे में चूँगोगा ओकाटा नवा पहचान बरते पद्धान मंत्री नरेंद्र मोधी में लेकराये। मेरी पहरे साथियों, अगर मैं पूछू की कोई बच्चा कौन सी भासा सबसे आसानी से और जल्दी सिकता है, तो आपका जवाब होगा हमारे देश में लगभग बीस हजार बाशाएं और बोलिया हैं और ये सब की सब किसी न किसी की तो मात्री भासा है ही है। अभियान शुरू किया गया है। संथाली हमारे देश के कई राज्यों में रह रहे संथाल जनजातिय समुदाय के लोग बोलते हैं। भारत के अलावा बांगलादेश, नेपाल और भुटान में भी संथाली बोलने वाले आदिवासी समुदाय मोजूद है। संथाली भाषा की ओनलाइन पहचान तैयार करने के लिए ओडिशा के मवरुभंज में रहने वाले स्रीमान रामजीत टूडू एक अभियान चला रहे है। रामजीत जी ने एक ऐसा डिजिटल प्लेटफर्म तैयार किया है जहां संथाली भाषा से जुड़े साहित्य को पड़ा जा सकता है और संथाली भाषा में लिखा जा सकता है। दरसल कुछ साल पहले जब रामजीत जी ने मोबाइल फोन का इस्तेवाल शुरू किया तो इस बात से दुखी हुए कि वो अपनी मात्रू भाषा में संदेश नहीं दे सकते हैं। इसके बात वो संथाली भाषा के लिपी ओल्ड चीकी को टाइप करने की संभावना इस तलास करने लगे। अपने कुछ साथियों की मदद से उन्होंने ओल्ड चीकी में टाइप करने की तकनीक विक्सित कर ली। आज उनके प्रयासों से संथाली भासा में लिखे ले लाखों लोगों तक पहुंच रहे हैं।